इस समय मैं मुंबई के गोरेगांव ईस्ट में जो फिल्म सिटी है वहाँ पर आया हूँ। तो आज है संडे, यानी दिन है रविवार, और आज का दिन होता है कि आप लोग मेरी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में हैशटैग लगाकर फिल्म लाइन में काम से जुड़े जानकारी के लिए बहुत सारे सवाल पूछते हैं और मैं क्या करता हूं कि उन्हीं का जवाब इस Sunday special video में देता हूं। तो चलिए जवाब और सवाल का सिलसिला शुरू करते हैं। मैं हूं आपका रामा यादव और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद चैनल भोजपुरी वन। पिछले वाली Sunday special video के बाद केवल मैं एक ही वीडियो बना पाया हूं और उसका कारण है कि मुंबई में फिल्मों की शूटिंग शुरू हो चुकी है। यकीन नहीं हो रहा है तो चलिए मेरे साथ आज मैं आपको ले चल रहा हूं फिल्म सिटी। जी हाँ, मुंबई के गोरेगांव ईस्ट में बसी हुई फिल्म सिटी। आपको बता दूं कि फिल्म सिटी के अंदर नेचुरल बहुत सारे लोकेशन है, जैसे तालाब है, गार्डन है, जंगल है, ऐसे रोड वगैरह जो भी है वहां पर बना बनाया कोर्ट, अदालत, मंदिर वगैरह सब कुछ है। उसी के साथ साथ इंडोर शूटिंग करने के लिए बहुत सारे स्टूडियोज भी हैं। चलिए आपको आज फिल्म सिटी घुमाता हूं और बताता हूं कि वहां का इस समय का क्या हाल है, कौन कौन से सीरियल की शूटिंग हो रही है, क्या है नियम कायदे कानून, और क्या अब आप वहां पर जा सकते हैं काम करने के लिए या घूमने के लिए। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो इस समय मैं गोरेगांव फिल्म सिटी के अंदर जो स्टूडियोज़ हैं, बहुत बड़े बड़े स्टूडियोज़ हैं, ये देख रहे हैं आप इसमें। तो यहाँ पर इंडोर शूटिंग करने के लिए बहुत बड़े बड़े स्टूडियोज़ इस तरह से बनाए गए हैं और इसके अंदर कई बड़े बड़े फिल्मों के सेट लगाए जाते हैं और फिर इंडोर शूट किया जाता है। अब आपको पता ही होगा कि कपिल शर्मा का शो, कौन बनेगा करोड़पति, ऐसे बहुत सारे शो के जो है आ, सेट अंदर लगाए जाते हैं और शूटिंग की जाती है। लेकिन अभी यहाँ का हालात क्या है, इस समय के हालात, जब आप ये आज ये वीडियो अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे वैसे तो जब तक ये कोई बीमारी नहीं थी पूरे देश में, तो इसके पहले यहाँ पे दिन रात शूटिंग चलते रहती थी। अलग अलग फिल्मों के, सीरियल के सेट लगाए जाते थे, बनाए जाते थे और यहाँ पे हज़ारों की संख्या में काम करते थे लोग। यहाँ पर जगह ही नहीं रहती थी पार्किंग के लिए और कभी-कभी तो लोगों को यहाँ जो है ना इसके अंदर शूटिंग करने की जो है वो डेट ही नहीं मिलती थी। इतना बिजी ये स्टूडियो हुआ करता था। लेकिन इस बीमारी के चलते, जो इस मुंबई में जो लॉकडाउन के चलते फिल्में और टीवी सीरियल का काम आपको पता ही है कि काफ़ी दिनों से बंद था और अभी धीरे धीरे शुरू हुआ है। और अभी भी यहाँ के हालात ऐसे हैं कि कभी इसके अंदर जो है लोगों को मतलब कि इसका डेट नहीं मिलता था, ये खाली नहीं रहता था, लोगों को बाहर बाहर शूटिंग करने के लिए जाना पड़ता था। लेकिन अभी इस समय बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है क्योंकि कई सारे जो है ना प्रोडक्शन हाउस को परमिशन नहीं मिल रही है। जैसे कि मैंने पहले भी आपको कई बार बताया है कि प्रोडक्शन को अब फिल्मों की शूटिंग करने के लिए या सीरियल की शूटिंग करने के लिए बहुत सारे जो है नियमों का पालन करना पड़ रहा है। सरकार की बहुत सारी गाइडलाइन को जो है वो ध्यान रखते हुए वर्करों के लिए, क्रू मेंबरों के लिए जो है सुविधा का ध्यान रखना पड़ रहा है, उनको सावधानी बरतनी पड़ रही है। और इसी के चलते जो है इसके पहले भी नियम थे, जैसे कि आपको बता दूं कि सेट पर एम्बुलेंस होना, कोविड टेस्ट सभी का होना, सभी लोग अगर वैक्सीन लगा चुके हैं तो उन्हीं को काम पे बुलाना, क्रू मेंबर बहुत ही कम होने चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क। देखिए हालांकि मैं मास्क यहाँ उतारा हूँ क्योंकि मेरी आवाज़ आप तक पहुँचनी चाहिए और मेरे अगल बगल कोई नहीं है, इसलिए मैंने मास्क पहना नहीं है अभी इस वक्त। लेकिन आप कहीं भी हैं तो बिल्कुल पहन लीजिएगा, सोशल डिस्टेंसिंग रखिएगा। और इसीलिए मैं भी भीड़ भाड़ इलाकों में नहीं जाके दिखा पा रहा हूँ आपको, नहीं तो मैं यहाँ से घूमते घूमते सब दिखाता। तो ये बता रहा था कि अभी कई सारे स्टूडियोज़ खाली पड़े हैं, यहाँ पे शूटिंग नहीं चल रही है। आप में से कई सारे लोग ये सोचते होंगे कि धमाल से काम शुरू हो चुका होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है।
कभी यहाँ पे जगह नहीं मिलती थी पार्किंग की, लेकिन अभी यहाँ देखिए बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है। तो इसी तरह से छोटा मोटा काम लोगों का शुरू हो चुका है, जो प्रोडक्शन हाउस परमिशन ले चुके हैं और अच्छे नियम से पालन कर रहे हैं, उन्हीं लोग अपना काम शुरू कर चुके हैं। बाकी जो है कि जो छोटे मोटे जो प्रोडक्शन हाउस थे वो तो अब इतना सारा अगर करेंगे तो उनका प्रोडक्शन वैल्यू जो है बहुत ऊपर चला जाएगा, उनके पास इतना करने के लिए बजट नहीं रहेगा। मतलब सुरक्षा, लोगों की सुरक्षा के लिए कोई बजट नहीं होता। तो कई सारे ऐसे प्रोडक्शन हैं जो ढंग का खाना नहीं खिला पाते हैं, तो वो आपको क्या सैनिटाइज़र देंगे, क्या मास्क देंगे, क्या सोशल डिस्टेंसिंग का, ये तो वो लोग अब शूटिंग अपनी नहीं कर पा रहे। लेकिन जो बड़ी कंपनियां हैं, जो बड़े बड़े वेब सीरीज़ बनाती हैं, वो लोग अपना काम शुरू करके रखे हुए हैं। और उन्हीं में से मैं भी एक बड़ी कंपनी में अभी इस समय कर रहा हूँ, जो अपना वेब सीरीज़ का काम चालू रखी है और मैं यहाँ शूटिंग करने के लिए आया हूँ। लेकिन फिल्म सिटी की बात बता रहा था मैं कि यहाँ पर अब नियम बदल गए हैं। यहाँ भी अब जो है शूटिंग करने की परमिशन जो है सुबह सात से लेकर शाम को साढ़े पाँच छः बजे तक जो है दिया गया है। इससे ज़्यादा आप यहाँ पर शूटिंग नहीं कर सकते हो। और जो लाइटिंग वगैरह है वो कर सकते हैं दे, देर देर रात तक, लेकिन शूटिंग की जो परमिशन है वो बिल्कुल छः बजे तक दी गई है। क्योंकि वैसे भी आपको बता दूं कि मुंबई में इस समय जो है शाम के चार बजे से जो है वो दुकानें बंद हो जाती हैं, चार बजे पाँच बजे। और मैंने हर बार ही आपको कहा है कि ये नियम बदलते रहता है। जब तक आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो तारीख वगैरह देख लीजिएगा, मतलब कि पता नहीं आप इसको एक हफ्ते के बाद देख रहे हो या एक साल के <laughs> बाद देख रहे हो, तो आप बोलोगे अभी मैंने आपको बताया कि लॉकडाउन है, तो ये बदलते रहता है। और अगर आप यहाँ मुंबई आना चाहते हैं और फिल्म इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं तो अभी ये थोड़ा समय आपके लिए ठीक नहीं है। इसके लिए मैं मैं बार बार कहते रहता हूँ कि आप लोग न्यूज़ वगैरह देखते रहिए, मुंबई के अपडेट लेते रहिएगा, क्योंकि मुंबई में कभी भी इस कोविड को लेकर कुछ भी नियम बदली हो सकते हैं। तो यही जानकारी थी, मैंने सोचा कि आप लोगों को आज लाइव फिल्म सिटी में जाके दिखाऊं कि क्या चल रहा है, और यही दिखाने की कोशिश में मैं यहाँ तक आया था और आपको ये जानकारी आपको दे रहा हूँ। तो कई लोग ऐसे कहते हैं कि फिल्म सिटी में काम शुरू हो चुका है, एकदम अपना काम जोरों पे है, तो इससे थोड़ा सा बच के रहिएगा। बाकी काम शुरू हुआ है, लेकिन बड़े बड़े प्रोडक्शनों का शुरू हुआ है, छोटे मोटे प्रोडक्शन का अभी नहीं शुरू हुआ है, तो इससे थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। तो देखा आपने कि फिल्म सिटी का इस वक्त का क्या माहौल है, लेकिन अभी भी आपका मन कह रहा है कि हम फिल्म सिटी के अंदर जाना चाहते हैं, वहाँ पे काम ढूंढना चाहते हैं, या आप फिल्म सिटी में घूमना चाहते हैं, तो भाई आपके लिए मैं एक जानकारी दे देता हूं कि देखिए, पहले अगर आपका कोई यहाँ पर काम नहीं चल रहा है फिल्म इंडस्ट्री में, फिर भी आप ज़बरदस्ती इसके अंदर घुसना चाहते हैं, उस गेट से अंदर आना चाहते हैं, तो अभी आप नहीं आ पाएंगे कि बंदोबस्त जो है वहाँ पर जो भी जितने भी और सुरक्षा गार्ड है वो पल पल की निगरानी रखे हुए हैं। किसी भी जो है कि ऐसे व्यक्ति को आने नहीं दे रहे हैं जिनका जो है जिनको इजाज़त नहीं मिली है या उनका वहाँ पे काम नहीं चल रहा है। आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो आप आएंगे बड़ी मेहनत से और यहाँ गेट से ही वापस लौट जाएंगे। हाँ, कुछ लोगों ने कार्ड बना रखा है, कुछ लोग कहते हैं कि हमारे पास कार्ड है तो हमें एंट्री मिलेगी, लेकिन भाई आपका काम का जो भी जो भी जिस डिपार्टमेंट का कार्ड है तो अच्छी बात है, लेकिन आपकी शूटिंग ही अंदर नहीं चल रही है, किसी प्रोडक्शन वाले ने आपको बुलाया ही नहीं है, तो फिर क्या होगा? आपके पास कार्ड भले है लेकिन आपको वापस जाना पड़ेगा अपने घर पे, क्योंकि आपके पास कार्ड है और अंदर फिल्म सिटी के अंदर काम चल रहा है आपका प्रॉपर, आपने प्रोडक्शन का नाम दिया है, वहाँ पर फ़ोन नंबर उनका है और उन्हें पता होगा कि हाँ इस स्टूडियो में आपकी शूटिंग चल रही है, क्योंकि उन्हें तो पता ही होता है, तो आपको जाने देंगे। लेकिन वहाँ भी एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर शूटिंग के क्रू मेंबर आप हैं तो शूटिंग में काम कर रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आप शूटिंग छोड़कर यहाँ वहाँ मतलब देख रहे हैं, ताका झांकी कर रहे हैं, तो वहाँ के सुरक्षा गार्ड आपको पकड़ सकते हैं और आपको जो है फाइन भी लगा सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग हैं, उन्हें पता होगा कि वहाँ पर टूरिस्ट बस भी चलती है। जी हाँ दोस्तों, शायद पाँच सौ या साढ़े पाँच सौ रुपये लिए जाते हैं, वो शुरुआत हो चुकी है अभी। मैंने अभी जो लास्ट टाइम मैं गया था जब ये शूटिंग के लिए, तो मैंने वहाँ पता किया था, तो उन्होंने बताया मुझे कि भाई क्या है कि आप फिल्म सिटी में जो है जो टूरिस्ट की जो बसें होती थी उस बसों का अभी जो चालू कर दिया गया है, तो आप घूमना चाहते हैं पूरा फिल्म सिटी का लोकेशन, और उस दौरान आपको अगर कहीं आउटडोर शूटिंग हो रही होगी तो वो भी देखने का मौका मिल सकता है। साथ में अगर बड़े आर्टिस्ट आउटडोर शूटिंग कर रहे हैं तो भी आपको देखने का मौका मिल सकता है। तो भैया ये टूरिस्ट बस की सेवा जो है वो शुरू हो चुकी है, तो आप आराम से जा सकते हैं, उसमें आपको कोई कार्ड वगैरह की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप केवल पैसे भरिए, टिकट लीजिए और आपको बस पूरा घुमाकर लेके आएगी। फिलहाल जो है कि ये पूरी जानकारी मैंने आज आपको इस Sunday special video में दे दिया हूँ। हाँ, मुझे पता है कि बहुत सारे लोग जो है सवाल पूछ रहे होंगे, तो कोई टेंशन मत लीजिए, आप अपना सवाल जो है इस Sunday special video के कमेंट बॉक्स के नीचे जो हैशटैग लगाकर लिख दीजिएगा। मैं अगला Sunday special video बनाऊंगा तो वहां पर ये दोनों सवाल जो है ना इकट्ठा ही सारी चीजों का जवाब दे दूंगा। वीडियो उस वक्त थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन आपके सवाल के जवाब मिलेंगे। उम्मीद है कि ये जो आज की ताज़ा जानकारी जो है फिल्म सिटी की वो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक देके जाइएगा। बहुत सारे लोगों ने एक गलती करते हैं भैया कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, इस तरह की ताज़ा जानकारी, फिल्म इंडस्ट्री का एकदम बिल्कुल ताज़ा हाल जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, वो आप लोगों को नहीं मिल पाता, क्योंकि आप ही में से बहुत सारे लोग एक्टर बनना चाहते हैं, फिल्म शूटिंग में काम करना चाहते हैं, camera attendant, camera technician, sound या लाइटमैन में काम करना चाहते हैं, लेकिन आपको अपडेट नहीं मिलती। इसकी खास वजह ये होती है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो भैया सब्सक्राइब कर दो, आगे आने वाली वीडियो जो है ना इसी तरह की आती रहेगी, काम के अपडेट मैं देते रहूंगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।